नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Jasmeet Ahluwalia, bariatric advance laparoscopic and laser surgeon, और इस वीडियो में हम बात करेंगे tummy tuck के बाद आने वाले scar के बारे में और उसे कैसे हम मिनिमाइज़ कर सकते हैं उसके बारे में। Tummy tuck का मतलब है कि हम पेट के निचले हिस्से में एक थ्रू एंड थ्रू कट करके उसे रिमूव कर देते हैं, यानी कि वो पेशेंट्स जिनका पेट का निचला हिस्सा हैंग कर रहा है उन पेशेंट्स में इस प्रोसीजर किया जाता है और ऐसे पेशेंट्स में ये सबसे कारगर प्रोसीजर है। आप इसे लाइपोसक्शन से रिप्लेस नहीं कर सकते क्योंकि अगर ये पार्ट हैंग कर रहा है तो लाइपोसक्शन इसमें काम नहीं करेगा। बहुत सारे पेशेंट्स को इस प्रोसीजर की ज़रूरत पड़ती है। कुछ पोस्ट बेरियाट्रिक surgery पेशेंट्स हैं जिनमें हमें ये करना पड़ता है, या कुछ पेशेंट्स जिन्होंने अदरवाइज़ किसी कारण वेट लूज़ किया है और निचला हिस्सा लूज़ हो गया है, उनमें भी हम डायरेक्टली ये कर सकते हैं। इस scar को हम बहुत तरीक़ों से मिनिमाइज़ कर सकते हैं। कुछ तो ऑपरेशन की टेक्निक पर डिपेंड करता है। Tummy tuck का जो scar है वो पेट के बिल्कुल निचले हिस्से में दिया जाता है ताकि जब आप लोअर अपने कपड़े पहने तो उसमें ये हाइड हो जाए, यानी कि जस्ट सुप्राप्यूबिक रीजन में ही इसका scar रहेगा और कहीं इसका scar नहीं रहेगा। तो इससे भी इसे हाइड करने में मदद मिलती है। और सेकेंडली, जैसे जैसे हम स्किन को स्टिच करते हैं, हम स्किन को स्टिच करने से पहले कुछ और स्टिचेस लगाते हैं ताकि स्किन के ऊपर इसकी टेंशन कम रहे, इसका ज़ोर कम पड़े, ताकि scar अच्छा आए। उसमें अगर खिंचाव नहीं रहेगा तो बिल्कुल बारीक आएगा और वो कम नज़र आएगा। तो ये हुई सर्जिकल टेक्निक के बारे में। इसके बाद हम जब ड्रेसिंग करते हैं तो उसे भी इस ढंग से किया जाता है कि आपके scar के ऊपर टेंशन कम रहे, यानी कि एक हाई स्टिकी ड्रेसिंग यूज़ की जाती है ताकि टेंशन ड्रेसिंग के ऊपर रहे और scar के ऊपर खिंचाव कम पड़े, ताकि आपका वूंड जो है बिल्कुल क्लीन रहे, यानी कि उसकी थिकनेस कम से कम रहे। ये जो ड्रेसिंग है ये लगभग दो हफ्ते के बाद रिमूव कर दी जाती है और दो से तीन हफ्ते में ये वूंड लगभग हील कर जाता है, लेकिन अंदर ही अंदर इसकी हीलिंग चलती रहती है और लगभग एक साल तक एटलीस्ट ये मॉडिफिकेशंस होती रहती हैं। सो हम कुछ चीज़ें हैं जो पहले एक साल में कर सकते हैं ताकि इसका scar कम से कम नज़र आए। सन का एक्सपोजर का मतलब डायरेक्ट सन एक्सपोजर नहीं है, बेसिकली ये यूवी लाइट्स का एक्सपोजर है और अनफॉर्चुनेटली यूवी लाइट्स आपके कपड़ों के थ्रू भी आपके scar तक चली जाती हैं, यानी कि अगर आप scar को डायरेक्टली सन को एक्सपोज नहीं कर रहे हैं तब भी ये यूवी लाइट्स आपके क्लॉथ्स के थ्रू उसके ऊपर पड़ सकती हैं और उसके कलर को डार्क कर सकती हैं। सो अगर scar का कलर आपके स्किन के कलर से मैच नहीं करेगा तो वो और ज़्यादा उभर कर नज़र आएगा। सो अगर हम इस scar को सन के रेज से यानी यूवी रेज से प्रोटेक्टेड रखें तो इसका कलर लगभग स्किन जैसा हो सकता है। सो इसीलिए हम रेकमेंड करते हैं कि आप पहले एक साल एक हाई क्वालिटी यूवी क्रीम लगाइए जिससे कि ये scar प्रोटेक्टेड रहे। लेकिन यूवी जो क्रीम है उसकी एक लाइफ स्पैन होती है, हर एक क्रीम के ऊपर मेंशन होता है कि कितने घंटे तक ये काम करेगी। सो उस चीज़ को पढ़िए और उतने घंटे के बाद इसे रिपीट करिए थ्रू आउट द डे जब तक कि सनलाइट है, ताकि ऐसा ना हो कि आप इसे लगाएं लेकिन इसे रिपीट ना करें। तो अपनी क्रीम पे आप ध्यान दीजिए कि उसके कितने घंटे असर रहता है और उसके हिसाब से आपको ये बार-बार रिपीट करना पड़ेगा जब तक कि सनलाइट है, और ये आप 9 महीने से 1 साल तक कर सकते हैं। सिलिकॉन ट्यूब्स का, सिलिकॉन फिल्म्स का एक अच्छा रोल है। बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं एक ट्यूब की फॉर्म में, जिसे आप एक थिन लेयर ऑफ सिलिकॉन अपने scar के ऊपर लगा सकते हैं। ये scar का मॉइस्चर रिटेन करने में हेल्प करते हैं और इससे भी scar बेटर दिखता है। कैसे यूज़ करना है, आप sunscreen और सिलिकॉन को ऑल्टरनेटिवली भी लगा सकते हैं, या फिर पहले sunscreen लगाइए, उसे ड्राई होने दीजिए और उसके ऊपर आप एक सिलिकॉन का फिल्म लगा सकते हैं उसे प्रोटेक्ट करने के लिए। ध्यान रखिए कि इन्हें रिकमेंडेशन के हिसाब से आपको बार-बार रिपीट करना पड़ेगा थ्रू आउट द डे, और इन दोनों को ही आप 9 महीने से लेकर 1 साल तक लगा सकते हैं और अपने scar को बेटर बना सकते हैं। इसके अलावा कुछ पेशेंट्स को एक टेंडेंसी होती है हाइपरट्रोफिड scar की, यानी कि उनमें बॉडी में ही टेंडेंसी है scar ज़्यादा मोटा दिखने की। तो अगर आपको ऐसी टेंडेंसी है तो आपके डॉक्टर्स आपको स्टीरॉयड का क्रीम या आपके scar के अंदर स्टीरॉयड इंजेक्शन लगा सकते हैं, जिससे भी ये scar पहले से बेटर हो जाता है। इसके अलावा कुछ लेज़र्स अवेलेबल हैं जो लेटर स्टेज में की जा सकती हैं आपके scar के कलर को बेटर करने के लिए और उसे आपके स्किन से मैच करने के लिए। लास्ट में हम बोलना चाहेंगे कि एक scar लगभग हर प्रोसीजर का पार्ट होता है। Tummy tuck यानी abdominoplasty एक बहुत ही अच्छा प्रोसीजर है। इसमें scar ज़रूर बड़ा होता है, लेकिन ये आपकी लाइफ को बहुत हद तक चेंज कर सकता है, आपको बहुत सारा कॉन्फिडेंस दे सकता है। और आप ये सभी प्रोसीजर्स जो हमने इस वीडियो में एक्सप्लेन किए हैं उनकी मदद से इसके scar को मिनिमाइज़ कर सकते हैं। Thank you.